सदियों से ये आदमी और चीते एक साथ रहते हैं। एक समय था जब एक काले सिर वाला आदमी जंगल में रहता था, ऐसी और स्काई स्क्रैपर्स बिल्डिंग में रहता था और जानता था कि खुद को जंगली जानवरों से कैसे बचाया जाए। हालांकि अब समय बदल गया है और इंसान और जानवरों के अटूट रिश्ते का अंत हो गया है। समय के साथ इंसानों ने अपने शौक आनंद के लिए जानवरों को पालने लगा है। लेकिन आज हम आपको भारत में एक ऐसी जगह के बारे में बताने जा रहे हैं जहाँ चीते और इंसान सदियों से एक साथ रहते हैं और अभी तक कोई अप्रत्याशित या अप्रिय घटना नहीं हुई है। एक या दो नहीं, सैकड़ों तेंदुए मिलकर दस गांवों में अपनी अलग दुनिया बनाई है और दोनों अपनी दुनिया में रहते हैं। प्रकाशित वेबसाइट के अनुसार राजस्थान के बेरा गांव में पिछले सौ वर्ष से चीते और इंसान का एक साथ रह रहे हैं। दोनों के बीच प्रेम और सामंजस्य इतना गहरा हो गया है कि चीते इंसान और उनके बच्चों को नुकसान नहीं पहुंचाते। यहाँ के स्थानीय लोगों को भी चीते लेकर रहने की आदत हो गई है कि छोटे बच्चे भी इन्हें देखने से नहीं डरते। कहते हैं कि एक बार चीते ने बच्चे को मुंह में दबाकर ले लिया था, लेकिन फिर जंगल में जाने से पहले थोड़ी दूर छोड़ दिया। अब शहर के दस गांवों में ऐसा घूमता है चीता कि लोग उसे अपने ही परिवार का सदस्य समझने लगे हैं। इस गांव में रबारी जनजाति के लोग रहते हैं और ये लोग हजारों साल पहले ईरान से अफगानिस्तान, राजस्थान आकर हमेशा के लिए यह बस गए। ये भगवान शिव की पूजा करने वाले लोग मानते हैं कि भगवान का भेजा हुआ चीते अपना रक्षक है। परिणाम स्वरूप ये कभी उन्हें चोट नहीं पहुंचाते। दिलचस्प बात यह है कि अगर कोई चीता कभी अपने मवेशियों, गाय भैंस का शिकार करता है, लेकिन ग्रामीण उसे बलि की तरह देखते हैं और तेंदुओं को माफ़ कर देते हैं और उन्हें नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। जय रबारी राईका।